नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। Bihar में क्षत्रिय बनाम ब्राह्मण को लेकर के राष्ट्रीय जनता दल में चल रही तीखी बयानबाजी के बीच अब लालू यादव के बड़े बेटे Tej Pratap Yadav ने एक अपनी टिप्पणी से सनसनी फैला दी है। दरअसल Tejpratap Yadav का कहना है कि क्षत्रिय आज के दौर में केवल जाति के नाम पर दिखावा कर रहे हैं। जी हाँ, क्षत्रिय यानी कि राजपूतों को लेकर के Tejpratap Yadav ने आज सोशल मीडिया पर एक पोस्ट किया है और उनकी इस पोस्ट में उन्होंने क्षत्रियों को लेकर के जो बातें कही है उसमें उन्होंने एक और क्षत्रिय समाज की सराहना भी की है कि क्षत्रिय का इतिहास ऐसा रहा है जिसमें जब जब ब्राह्मणों के ऊपर कोई संकट आया है तब तब क्षत्रिय आगे आकर के उनकी रक्षा करते रहे हैं। तो दूसरी ओर अपनी इसी पोस्ट में Tejpratap Yadav ने मौजूदा दौर के क्षत्रियों को आईना दिखाते हुए और कहा है कि क्षत्रिय जाति के नाम पर दिखावा कर रहे हैं। दरअसल पहले आप सुनिए कि उन्होंने अपने सोशल मीडिया के पोस्ट में क्या लिखा है। Tejpratap Yadav ने लिखा है कि क्षत्रिय ब्राह्मण की रक्षा हेतु अपने प्राण तक न्यौछावर कर देते हैं। इसका उदाहरण वेद, पुराण और हमारा इतिहास गवाह है कि जब भी ब्राह्मण पर कोई संकट आई है, क्षत्रिय सदैव सबसे पहले आगे रहे हैं और आजकल के क्षत्रिय बस जाति के नाम पर दिखावा कर रहे हैं। दरअसल Tejpratap Yadav ने जो यह पोस्ट किया है, यह पूरा का पूरा उनका पोस्ट इस विवाद के बाद आया है जब राष्ट्रीय जनता दल के राज्यसभा सांसद मनोज झा ने महिला आरक्षण विधेयक के दौरान राज्यसभा में चर्चा में भाग लेते हुए ठाकुर का कुआं नाम की एक कविता पढ़ी थी और उस कविता में उन्होंने ठाकुरों को लेकर के जो बातें कही थी उस पर राष्ट्रीय जनता दल के विधायक और बाहुबली आनंद मोहन के बेटे चेतन आनंद ने आपत्ति जताई थी। उन्होंने यहां तक कह दिया था कि यह सब समाजवाद का दोगलापन है। और उनकी इस टिप्पणी के बाद Bihar के कई जो अन्य क्षत्रिय जाति से आने वाले नेता हैं, चाहे वो राष्ट्रीय जनता दल के हों, चाहे वो भारतीय जनता पार्टी के हों, जदयू के हों या फिर कांग्रेस के हों, तमाम राजपूत नेताओं की ओर से एक के बाद एक कई बयान आए हैं और उन्होंने मनोज झा पर निशाना साधा है। तो एक और जहां मनोज झा तमाम राजपूत नेताओं के निशाने पे आ गए हैं, तो दूसरी ओर अब अपने नेता के बयान को लेकर के Tejpratap Yadav ने सोशल मीडिया पर क्षत्रिय समाज को लेकर के जो बातें कही हैं उसमें उन्होंने साफ तौर पे कहा है कि क्षत्रिय समाज का इतिहास तो ब्राह्मणों की रक्षा का रहा है और इसके गवाह तमाम हमारे वेद पुराण तक हैं, लेकिन दूसरी ओर मौजूदा समय में अगर हम देखें तो क्षत्रिय समाज केवल जाति के नाम पर दिखावा कर रहा है। यानी कि मनोज झा की टिप्पणी के बाद जिस प्रकार के अलग-अलग बयान अलग-अलग राजपूत नेताओं की ओर से आए हैं, तो उन तमाम नेताओं को लेकर के Tejpratap Yadav ने एक पंक्ति में ही अपनी बातों को कहा है कि तमाम जो क्षत्रिय नेता हैं वो केवल जाति के नाम पर दिखावा कर रहे हैं और उन्हें इन सब को लेकर के अपने इतिहास से सीखना चाहिए कि क्षत्रियों का ब्राह्मणों को लेकर के इतिहास क्या रहा है। राष्ट्रीय जनता दल में क्षत्रिय ब्राह्मण को लेकर के जो एक प्रकार की तीखी नोकझोंक की कवायद चल रही है, उसमें अब Tej Pratap Yadav ने फिर से एक तरीके से देखा जाए तो मनोज झा का ही पक्ष लेते हुए क्षत्रिय समाज को एक आईना दिखाने वाला काम करते हुए फिर से कहा है कि क्षत्रिय समाज जाति के नाम पर केवल दिखावा कर रहा है।